आज की रेसिपी है मालपुआ, जो कि बहुत अच्छा लगता है और होली आ रहा है ना तो होली में मालपुआ ना बने ऐसा हो नहीं सकता है। तो सोचे आप लोग के लिए वीडियो ला देते हैं ताकि आप लोग भी मेरी तरह से एक बार बना के देखें मालपुआ, जो कि बहुत अच्छा लगता है। देखिए एकदम घुल सा गया है रस में। तो आप लोग भी ज़रूर स्टेप बाय स्टेप देखिएगा। मालपुआ सभी के घर में बनता है, लेकिन सबका तरीका अलग होता है बनाने का। हम खट्टे दही से आज मालपुआ बना रहे हैं। आप भी सोचिए ये खट्टे दही से मालपुआ कैसे बनेगा, तो मेरा वीडियो देखिएगा ज़रूर से ज़रूर। और हम कट करके दिखा रहे हैं, अंदर तक पूरा रस एब्जॉर्ब हुआ है। तो हर चीज़ का टिप्स और ट्रिक्स है, तो वीडियो देखिएगा तो समझ में आ जाएगा। तो हेलो एवरीवन, स्वागत है आपको हमारे चैनल पे, मैं हूँ प्रगति। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम खट्टा दही लेंगे। ये खट्टा दही है, बिल्कुल खट्टा। दो तीन दिन हो गया था इसको, तो ये खट्टा दही था। तो हम सोचे क्या करें, तो इसका पुआ बना रहे हैं। हर लोग कढ़ी बड़ी बनाते हैं, कोई कुछ बनाते हैं खट्टे दही का, लेकिन पुआ कोई नहीं बना पाता है। तो फिर हम सोचे कि खट्टे दही से पुआ बनाना सिखाते हैं। तो खट्टे दही में हम घी डालेंगे और सही में बहुत अच्छा लगता है। आप लोग सोचिएगा खट्टे दही का स्वाद आता है, लेकिन नहीं आता है, बहुत अच्छा लगता है। अब स्वाद अनुसार चीनी डालेंगे। आप लोग ज़्यादा ले ज़्यादा खाते हैं मीठा तो ज़्यादा ले सकते हैं। हम हाफ कप चीनी डाले हैं। और ये बेकिंग पाउडर है, अगर आप लोग के पास बेकिंग पाउडर ना हो तो एक चुटकी बेकिंग सोडा डाल दीजिएगा। और इसको अच्छे से विस्क करना है सारा को, क्योंकि चीनी, साबुत चीनी डाले हैं तो उसको घुलने में टाइम लगता है। तो बहुत अच्छे से विस्क करना, ऊपर से घी भी है तो इसको मतलब पूरा क्रीमी कंसिस्टेंसी में कर लेना है। इतना चलाइएगा कि आपका जो घोल है वो क्रीम कंसिस्टेंसी में आ जाए। अब हम मैदा डालेंगे, तो पहले बड़ा चम्मच है, दो चम्मच मैदा को डाल लेंगे। उसके बाद इसको अच्छे से मिलाएंगे ताकि कोई घुट। क्लॉकवाइज आपको अच्छे से मिलाना है। देखिए सारा घुल गया है बैटर में। तो फिर से एक चम्मच डालेंगे और अच्छे से फेंटेंगे। जितना अच्छे से फेंटिएगा उतना अच्छा आपका पुआ जो है वो फूलेगा। तो बिल्कुल अच्छे से फेंटना है।
अभी भी थोड़ा सा थिक है, थोड़ा सा, क्योंकि नीचे जब गिरता है बैटर ना तो वो फैल जाना चाहिए, वो एक जगह रह जाएगा तो अच्छा बात नहीं है। तो थोड़ा सा और मतलब थोड़ा सा दूध डालेंगे ताकि बैटर थोड़ा सा फ्लोई कंसिस्टेंसी का हो जाए। और फिर से चला लेंगे। देखिए कितना क्रीमी दिख रहा है। तो अब हम इधर घी चढ़ाए हुए हैं, तो मेरा घी गर्म हो गया है, तो डाल के छोड़ देंगे। अभी भी थोड़ा सा थिक था, थोड़ा और थिन रहता तो मतलब पतला करते और तो और अच्छे से फैलता, लेकिन कोई बात नहीं। अच्छे से सेक लीजिएगा नीचे की ओर, तब ऊपर पलटिएगा। और हाँ, कोई भी कढ़ाई पे आप अगर तलिएगा ना तो ध्यान रखिएगा वो नीचे के सतह पे चिपकेगा, तो हल्का सा पहले तेल ऊपर से दे दीजिएगा और नीचे से हल्का सा करछी से हिला लीजिएगा, उसके बाद पलटिएगा। देखिए पलट दिए हैं और कितना अच्छा नीचे से सिक गया है पुआ। हम आपको पास से दिखाते हैं और फूला कितना अच्छे से है, ये कितने अच्छे से फूल गया और चारों तरफ कितना अच्छा कलर आया है। आपको पुआ ऐसे ही बनाना है। अब इसको निकाल लेंगे और एक मतलब कोई बड़ा चम्मच या करछी के मदद से अच्छे से दबा के इसका जितना भी ऑयल है ना सारा निकाल लेंगे, क्योंकि ये चाशनी में डालेंगे ना तो चाशनी में तेल जाता है तो खाने में अच्छा स्वाद नहीं आता है, तेल आता है मुंह में। तो अच्छे से स्क्वीज करके हम चारों तरफ से तेल निकालेंगे। देखिए हम हर तरफ से स्क्वीज करके तेल निकालेंगे, आप भी ऐसे ही कीजिएगा। तेल निकालना बहुत ज़रूरी है, तेल या घी जो भी जिस चीज़ में तल रहा है अच्छे से एकदम निकाल के तभी हम चाशनी में डालेंगे। चिंता का कोई बात नहीं है, चाशनी में डालने के बाद ये पुआ जो है फिर से फूल जाता है। जितना आपका पुआ फूला फूला बनेगा ना उतना आपका रस एब्जॉर्ब करेगा। देखिए एक और तल के डाल रहे हैं, कितना अच्छा लाल बना है। तो मेरा पुआ सारा बन गया है। अब रस में डिप करके पाँच मिनट छोड़ेंगे, उसके बाद प्लेटिंग करेंगे। और हाँ, जो ये है चाशनी है उसका वीडियो हम दो वीडियो में ला चुके हैं। एक सूजी का बनाए थे मिठाई उसमें और Malai Cake में, आप लोग नहीं देखे तो वीडियो जाके जरूर देखिएगा। इसलिए हम चाशनी उसमें बना चुके हैं, इसलिए हम चाशनी का वीडियो नहीं लाए हैं, बोलिएगा तो डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे हम। तो चलिए प्लेटिंग करते हैं। और चाशनी आपका हल्का गुनगुना होना चाहिए, चाशनी ठंडा नहीं होना चाहिए। पहले जो डाल के रखे थे पूरा सब देखिए कितना अच्छे से घुल चुका है पूरा रस में।
तो अगर मैं अगर आपको मेरा मालपुआ का रेसिपी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा और कमेंट करके बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो क्या ला। आप लोग मेरा वीडियो ज़रूर से ज़रूर देखा कीजिए। हम बहुत अच्छा अच्छा रेसिपीज़ और लाने का कोशिश करेंगे और सप्ताह में तीन दिन हम कोशिश करते हैं कि वीडियो आउट कर दें। देखिए अंदर तक रस कितने अच्छे से एब्जॉर्ब हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप लोग भी होली में ज़रूर से ज़रूर बनाइएगा। Thanks for watching.